नमस्कार दोस्तों, मैं विवेकानंद सिंह आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं chemistry से संबंधित कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के समक्ष लेकर आया हूं, तो देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, तरंग चलती है तो वे अपने साथ क्या ले आते हैं? तो वह अपने साथ ऊर्जा लेकर आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय जो उसका आउटर एरिया है उसे किरीट कहते हैं, वही दिखाई देता है। थर्ड है, कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल यह प्रयोग किया जाता है। गन्ने में लाल सड़न रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो यह कवकों के द्वारा गन्ने में लाल सड़न रोग होता है। पांचवा इजी क्वेश्चन है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो यह जे एल बेयर्ड के द्वारा टेलीविजन का आविष्कार किया गया था। छठा क्वेश्चन है, किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? तो एपिथेलियम ऊतक जो हैं हमारे शरीर में सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया था? तो वह कुत्ता वह पशु है जिसे मनुष्य ने सर्वप्रथम पालतू बनाया था। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? तो यह डेवी, डेवी के द्वारा किया गया प्रयोग था। हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? हीरा सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण चमकदार दिखाई देता है। दसवां क्वेश्चन है, गोबर गैस में मुख्य रूप में क्या पाया जाता है? तो गोबर गैस में पाया जाता है मीथेन गैस। और निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो यह पनीर है जो नए ऊतक की वृद्धि के लिए पोषक तत्व का प्रदान करता है। बारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? ड्रैको नाम की जो छिपकली है वह उड़ने वाली छिपकली है। और तेरहवां क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। चौदहवां है, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ऑन्कोलॉजी। और पंद्रहवां क्वेश्चन है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो भारतीय सांप है किंग कोबरा, यह घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है। और सोलहवां क्वेश्चन है, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो ये व्हेल शार्क है जो कि भारत में पाई जाती है और यह सबसे बड़ी मछली है। दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती हैं? तो प्रोटीन की, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है दाल। और देसी घी में से सुगंध क्यों आती है? तो डाई एसिटिल, डाई एसिटिल के कारण देसी घी में सुगंध आती है। और उन्नीसवां क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो इंद्रधनुष में सबसे ज़्यादा विक्षेपण होता है लाल रंग का। और सूर्य की किरण में कितने रंग होते हैं? तो सात रंग होते हैं।
इक्कीसवां क्वेश्चन है, टाइपराइटर टंकन मशीन के आविष्कारक कौन थे? तो इनके आविष्कारक थे शोल्स। और सिरका को लैटिन भाषा में क्या कहा जाता है? इसे एसीटम कहा जाता है। दूध की शुद्धता का मापन किस यंत्र से होता है? तो वह लैक्टोमीटर से होता है। पृथ्वी का, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व है एल्यूमिनियम। मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। और मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो वह तत्व है ऑक्सीजन। और आम का वानस्पतिक नाम क्या है? तो यह है मैग्नीफेरा इंडिका। और कॉफ़ी पाउडर के साथ मिलाए जाने वाला चिकोरी चूर्ण प्राप्त होता है जड़ों से। और विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो वह आंवला है। और सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि कौन उत्पन्न करता है? वह बाघ उत्पन्न करता है। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? वह तंत्रिका कोशिका है। और दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? वह डेंटाइन के बने होते हैं। और किस जंतु की आकृति पैर के चप्पल के समान होती है? वह पैरामीशियम, पैर और पैरामीशियम की आकृति जो है वह पैर के चप्पल के समान होती है। निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है। और मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? यह 1350 ग्राम का होता है। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी होती है? तो वह लोहा है। और मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? तो वह लैक्टिक अम्ल होता है। और किण्वन का उदाहरण क्या है? तो दूध का खट्टा होना, खाने के ब्रेड का बनना, गीले आटे का खट्टा होना, यह किण्वन का उदाहरण है। और केंचुए की कितनी आंखें होती हैं? तो केंचुए की एक भी आंख नहीं होती। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? वह विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है। धन्यवाद।